देखो भाई, cinema जो है हम इंसानों को हमारे दुख, दर्द और परेशानी से दूर रखता है और जो इंसान cinema के करीब रहता है वो cinema के नशे में पूरी तरीके से खो जाता है, उसके कैरेक्टर और उसके कहानी में अपने आप को खोजता है और जितना हो सके खुल के मजा करता है। और कई सारे सिग्मा cinema लवर्स वाले cinema के लिए अपने लवर को भी छोड़ देते हैं, जो कि एक खतरनाक वायरस है, कोरोना वायरस से भी ज्यादा खतरनाक। तो भाई संभल के थोड़ा। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं ये सब बातें क्यों कर रहा हूँ, तो भाई इसका एक रीजन है कि पिछले हफ्ते साउथ इंडस्ट्री से एक मूवी का ट्रेलर रिलीज किया गया था और उस मूवी का नाम है LEO, जिसका ट्रेलर बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज्यादा मजा दे रहा था और उस ट्रेलर को लोगों के तरफ से बहुत ही अमेजिंग प्यार मिला। और उसके कुछ घंटों के बाद उस मूवी का एक हिंदी ट्रेलर भी रिलीज किया गया और ट्रेलर रिलीज होने के बाद मैं सोशल मीडिया पे वैसे ही स्क्रॉल कर रहा था और मैंने वहां पे एक भयंकर और खतरनाक न्यूज देखा कि भाई पब्लिक रिक्वेस्ट करके मेकर्स को बोल रही है कि LEO का प्रमोशन नॉर्थ इंडिया में नॉर्थ ऑडियंस के लिए भी थोड़ा अच्छे लेवल में करो, हमें भी इस मूवी का मजा लेना है, इसका थिएट्रिकल मजा लेना है हमें। पर भाई दुख इस बात का है कि मेकर्स इस बात को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं ले रहे हैं। देखो यार, इंडिया में मूवीज का क्रेज बहुत ही ज्यादा है और ऊपर से ऐसा मूवी जो कि भयंकर स्टोरी लाइन और एक अच्छा खासा मूवी है, उसके लिए तो पब्लिक तो इंटरेस्ट लेगी ही लेगी। पब्लिक कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहती एक ऐसी मूवी के लिए जिसका कैपेसिटी एक हजार करोड़ नहीं बल्कि दो हजार करोड़ की कमाई करने की ताकत रखती है, वो भी इंडियन मूवी। इसलिए पब्लिक पागलों की तरह थिएटर में भाग भाग के ऐसी मूवी को देखना चाहती है। पर भाई LEO के साथ एक बहुत बड़ा इशू हो चुका है कि मेकर्स इसको हिंदी में अच्छे लेवल पर प्रमोशन नहीं कर रहे हैं। और इसके हिंदी स्क्रीन काउंट के बारे में बोलूं तो भाई बहुत ही कम स्क्रीन काउंट दिया गया है और इसका सीधा सीधा गलती जाता है मेकर्स को ही, क्योंकि यार देखो आजकल मूवी बनाना और उसे पैन इंडिया में रिलीज करना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप कोई पैन इंडिया मूवी रिलीज कर रहे हो तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसके बाद आपको उस मूवी का प्रमोशन एक अच्छे लेवल में करना पड़ेगा। अगर आप उसका प्रमोशन ही नहीं करोगे तो पब्लिक क्यों ही आएगी आपकी पिक्चर को देखने के लिए। अरे यार थिएटर में आना तो छोड़ो, पब्लिक को पता कैसे चलेगा कि आपकी एक मूवी आ रही है वो भी पैन इंडिया रिलीज में। कुछ प्रमोशन करोगे, कुछ हल्ला डुल्ला करोगे तभी तो पब्लिक आपके मूवी के लिए इंटरेस्टेड होगी और उनको पता चलेगा कि आपकी मूवी आ रही है, तभी तो पब्लिक जाएगी मूवी को थिएटर में देखने के लिए। जितना ज्यादा प्रमोशन उतना पब्लिक आएगी थिएटर में और आपकी मूवी उतना ज्यादा पैसा भी तो कमाएगी। लेकिन भाई आप कुछ ऐसा तो कर ही नहीं रहे हो तो पब्लिक क्यों ही इंटरेस्ट लेगी आपकी मूवी के लिए। अरे यार प्रमोशन को छोड़ दो, एक और सबसे बड़ी नेगेटिव पॉइंट है कि जब भी कोई साउथ मूवी रिलीज होता है थिएटर में तो उसका जो ओटीटी राइट्स खरीदा जाता है तो उनका एक रूल रहता है कि जब भी ये मूवी थिएटर में रिलीज होगी तो उसके ठीक तीस दिन के बाद ये मूवी ओटीटी में रिलीज हो जानी चाहिए, नहीं तो हम इस मूवी को रिलीज नहीं करेंगे। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट रहता है साउथ इंडस्ट्री में और ऐसा ही कुछ LEO मूवी के साथ भी हुआ है। पहले से ही उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है कि जब भी ये मूवी थिएट्रिकल रिलीज होगी तो उसका ओटीटी वर्जन सिर्फ 30 दिनों के अंदर आ जाएगा। और पूरे होल ओवर the world में जब भी कोई मूवी रिलीज होता है तो उसका सबसे बड़ा कमाई नेशनल एंड इंटरनेशनल थिएटर से ही होता है। और हमारे इंडिया में नेशनल थिएटर जो है पीवीआर, सिनेपोलिस और आइनॉक्स, तो उन नेशनल थिएटर्स का भी एक रूल है, एक कॉन्ट्रैक्ट है कि यदि आप कोई मूवी हमारे थिएटर में रिलीज करना चाहते हो तो उस मूवी का ओटीटी वर्जन मूवी के ठीक 80 या 90 दिन के रिलीज होने के बाद ही आना चाहिए। अगर आप ये क्राइटेरिया मानते हो तभी हम आपकी मूवी थिएटर में रिलीज करेंगे, नहीं तो हम नहीं करेंगे। तो ये जो दो कॉन्ट्रैक्ट है साउथ इंडस्ट्री का और ये नेशनल थिएटर का, इस वजह से LEO का हिंदी में स्क्रीन काउंट बहुत ही ज्यादा कम है, जिस वजह से LEO का हिंदी वर्जन से अच्छी कमाई तो होने वाली नहीं है। और हमारे जैसे मूवी लवर्स के लिए जो एक अच्छा कंटेंट देखना पसंद करते हैं उन लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ा हार्ट ब्रेक है। क्योंकि यार एक सिंपल बात है, अगर पब्लिक को कोई चीज पसंद आ रही है और मेकर्स उसको पब्लिक को डिलीवर नहीं कर पा रहे एक अच्छे लेवल में, तो भाई दिल तो दुखता ही है, हार्ट ब्रेक तो होता ही है। तो भाई मेकर्स, यदि आप चाहते हो आपकी मूवी बहुत ही ज्यादा कमाई करे और बहुत ही ज्यादा ऑडियंस को ये रीच करे, तो भाई आपको अपना ये कॉन्ट्रैक्ट का जो सिस्टम है ये आपको चेंज करना पड़ेगा हम ऑडियंस के लिए। क्योंकि यार यदि आप सिर्फ अपने ही ऑडियंस को देखोगे तो भाई हम नॉर्थ ऑडियंस भी आपकी मूवी को सपोर्ट नहीं कर पाएंगे एक अच्छे लेवल में। यदि आप चाहते हो कि हम भी आपके मूवी को सपोर्ट करें तो आपको भी हमारे लिए कुछ सोचना पड़ेगा। और अभी भी जितना भी स्क्रीन काउंट हिंदी लेवल में दिया गया है उसमें भी कोई कमी नहीं है। बस LEO मूवी के मेकर्स को वो यही रिक्वेस्ट है कि आप कुछ एक प्रमोशन तो कर दो, प्रमोशन तो नहीं कम से कम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तो रख दो, जिस वजह से मूवी का एक अवेयरनेस हो, लोगों को पता चले आपकी मूवी आ रही है बोल के। तो भाई मेकर्स थोड़ा सीरियस हो जाओ इस बात को लेके। और भाई ऑडियंस, हम लोगों को भी थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। ये न्यूज़, ये वीडियो, ये सब कुछ आप मेकर्स को टैग करके शेयर करके पूरा अवेयरनेस एक क्रिएट करो कि हमें भी LEO मूवी को एक बड़े बजट पे देखना है, एक बड़े स्क्रीन काउंट में देखना है, हमको थिएटिकल मजा लेना है LEO का। और तो भाई ये कोई डाउट ही नहीं है कि LEO का और Thalapathyvijay का कितना क्रेज है नॉर्थ इंडिया में। तो भाई मेकर्स, आप एक बहुत ही बड़ा ऑडियंस आप मिस कर रहे हो अपने कॉन्ट्रैक्ट के सिस्टम के वजह से। तो भाई प्लीज उसे चेंज करो और ऑडियंस जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो, मेकर्स को टैग करके बोलो, उनको पता लगना चाहिए कि हम उनके मूवीज के लिए कितना ज्यादा पागल हैं। हम सपोर्ट तो करना चाहते हैं लेकिन आप कुछ वही ही नहीं दे रहे हो हमें उस मूवी को एक अच्छे लेवल में सपोर्ट करने के लिए। तो भाई मेकर्स बिल्कुल भी लापरवाह मत हो अपने मूवीज को लेके, अपने कंटेंट को लेके। आप में दम है यार, हमको भी थोड़ा उस मूवी को इंजॉय करने का मौका दो, सपोर्ट करने का मौका दो। तो भाई ऑडियंस, मुझे यही आपके साथ शेयर करना था क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ा इशू और बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है यार। यदि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं भी करना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करो, लोगों को पता चलना चाहिए, मेकर्स को पता चलना चाहिए ये बात। तो भाई मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ EB Explained में।